नमस्ते दोस्तों तो आज हम बनाते हैं आलो भुजिया ओभी मार्केट स्टाइल बिलकुल घर में बिलकुल भी इसमें तेल नहीं रहेगा इसके लिए खास ट्रिक का हमने यहाँ पर यूज किया है इतनी कुरकुरी है कि आप मार्केट से लाना भूली जाएंगे आलो का परफेक्ट फ्लेवर इसमें आएगा सभी चीजे हमने परफेक्ट मेजर्मेंट से ली है और इसे बनाया है तब ही अच्छे से बन गया तो आप भी वीडियो को पूरा देखिए और इसी तरह से आलो भुजिया घर पर ही बनाए तो चलिए सबसे पहरे देखते हैं आलो को कैसे उबाले तो अगर आपने आलो को सीधे पानी में डाल कर उबाला तो ज़्यादा पानी सोक करेंगे और आलो में पानी ज़्यादा हो गया तो ज़्यादा बेसन लगेगा तो उसमें ज्यादा बेसन का ही स्वाद आएगा आलू का स्वाद नहीं आएगा तो आलू उबालते वक्त कुकर में नीचे पानी डालिए एक बरतन में आलू को रखिए उसमें पानी नहीं डालना है उस बरतन को उस पानी वाले कुकर में रख दीजिए और इस तरह से आलू को वॉयल करिए आलू वॉयल होने के बाद उसको थंडा होने दीजिए और थंडे होने के बाद उसको छोटी ग्रेटर से ग्रेट करना है देख सकती बिल्कुल छोटा वाला ग्रेटर का यूज करना है जिससे हम अध्रक को ग्रेट करते हैं चाय में डालने के लिए बस उसी से ही क्योंकि इसके हमें बहुत ही महीन लच्छे चाहिए बहुत ही महीन चाहिए इसके हाथ से बिलकुल ना करिए क्योंकि अगर इसमें से कोई उठड़े रहे गई तो अच्छे से आलो भूजिया नहीं बन पाएगे क्योंकि वह बहुत ही बारिक वाली चन्निस से हम इसको बनाएंगे तो छोटी छोटी बाते हैं इस बात का आप ध्यान दीजे मैं आपको डेटेल में रेसिपी दे रही हूँ तो आप पूरा देख लीजे और आप भी मार्केट स्टाइल आलो भूजिया घर पर ही बनाएंगे तो यहाँ पे हमने दो आलो का यूज किया है अगर बड़ा आलो है बहुत ही बड़ा तो एक ही ले लीजेगा या फिर आपने कितनी कॉंटिटे में आलो भूजिया बना रहे हैं उसे साब से ले ले जिगा सभी आलू को मैंने यहापे ग्रेट कर दिया हैं देख सकते हैं आप मेरे पास बड़ा आलू था तो मैंने एक ही ले लिया बहुत बड़ा था यह थोड़ा सा अगर छोटे हैं तो दो ले लिजेगा है न और इसको स्रीप पानी में जैसे मैंने उबालने का तरीका बताया उस तरह से उबालेगा और इसको बारिक वाली ग्रेटर से ग्रेट करना है बस इतना काम हमें सबसे पहले करना है यह होगे हमारी पहली स्टेप अब चलते दूसरी स्टेप की तरफ अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले, मसाले की तोर पर सबसे पहले जाएगा टेस्ट के अनुसर नमक, आधा चमज डालेंगे हल्दी, छोटा वाला चमज है आपने देखा ही, साथी साथ एक चमज भरकर डाला है धनिया पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें डाल देते हैं चाट मस चाट मसाला डालेंगे तो बाकी और कोई मसाले डालने की जरुरती नहीं होती है अगर आप चाट मसाला नहीं डालना चाते हैं या फिर आपके पास नहीं है तो आमचुर का पाउडर डाल दीजेगा और यहां पे हम काली मिर्श का यूज़ कर रहे हैं तीखे के लिए अग इसमें डाल दिया हमने देड़ कटोरी के करीब बेसन तो सबसे पहले एक कटोरी डाल दी है आदा कटोरी बाद में डालेंगे पहले इसको मिलाएंगे अगर जरुरत पड़ी तो आदा कटोरी डालेंगे नहीं तो नहीं डालेंगे बेसन का प्रमान थोड़ा सा कम जादा हो तो बैसन की quantity यहाँ पर थोड़ी सी कम ज़्यादा हो सकती है। तो चलिए बचा हुआ आधा कटोरी बैसन था ओ भी मुझे लगेगा तो मैं इस स्टेज पर उसी भी डाल रही हो। तो अब हमने इसको अच्छे से मिला दिना है। देख सकती है। बैंडिंग भी अच्छे से आ रही है। और अगर आपको बैसन की मातरा थोड़ी से ज़्यादा लगे तो डरने की कोई बात नहीं है। आप इसमें बैसन की मातरा बढ़ा सकते है। इसको थोड़ा सा क्रिस्पी और करारा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे दो चम्मच के करिब चावल का आटा। थोड़ा सा इसको खुश-कुश इत्याने की थोड़ा सा इसको मार्केट स्टाइल बनाने के लिए हमने इसमें तेल भी डाल दिया है। करिब-करिब छोटे दो चम्मच देख सकते हैं अच्छे से ये डो बन चुका है। ऐसा हमें डो चाहिए है। तो चलिए आप लेते हैं मशीन जिससे हम आलो गुजय बनाएंगे। ये बड़ी आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगी। इसको मैंने छोटे वाले छेत की छन्नी लगा दी है। इसको थोड़े से तेल से ग्रिस करेंगे ताकि आटा अंदर चिपके नहीं। इस आटे को हमें रेस्ट के लिए नहीं रखना होता है। आप इसे इंस्टेंट भी बना सकते हैं। अगर आपके हाथ पर थोड़ा सा चिपक रहा है क्योंकि इसमें बेसन डाला है तो आप इस कड़ाए में आएगा उतने हमने अलू बुजय इसमें डाल दी है। उपर सा जाक थोड़ा सा कम हो जाए तो इसको पलट देते हैं। अब लोटू मीडियम फ्लेम पर हमने इसको पहले पकाया। अब थोड़ा सा गैस की फ्लेम बढ़ा दी है ताकि रंग अच्छा आ जाए और इसको हमने क्रिस्पी करा रहा होने तक तर लिया तो निकाल लेते हैं। तो इसको कोई दूसरी वाले चन्नी पर निकाले गया ताकि एक्स्ट्रॉयल निकल जाए। कलर देख लीजेगा कितना बढ़िया आ गया है पर्फेक्ट। एक ब्याज थोड़ी से जादा हो गई बाकि कोई बात नहीं खाने में अच्छे लगेगा। तो मैंने क्या किया एक चन्नी पर इसको रखा ताकि बचा कुछ एक्स्ट्रॉयल पर निकल जाए। देख सकते हैं। कितना पर्फेक्ट है। और कुरकुरा देख लीजेगा। बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरे से आ इलकुल भी ओईली नहीं बने हैं तो इस तरह से आप आलो बुजिया घर पर जरूर बना सकते हैं।